दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि 5G जियो में कन्वर्ट कैसे कर सकते हो। दोस्तों अगर आपका यहां पे 4G SIM है तो उसको 5G में कैसे एक्टिवेट कर सकते हो, आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को आखिर तक बने रहना, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे 5G tower launch हो चुका है। अब दोस्तों 5G का बहुत स्पीड हाई स्पीड चल रहा है, तो ऐसे में आपको यहाँ पे 5G activate करना जरूरी है। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को आखिरी तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और दोस्तों यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे आपको लिख देना है जियो डॉट कॉम। जैसे दोस्तों जियो डॉट कॉम लिख देना है, क्योंकि यहाँ पे मैं jio sim को ही बताने वाला हूँ 5G में एक्टिवेट करने के लिए। तो दोस्तों इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा जियो डॉट कॉम पर जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो 5G tower के यहाँ पे पूरा यहाँ पे दिख रहा है, जैसे आप स्क्रीन पर भी देखते हो, जैसे कि यहाँ पे देख भी सकते हो कि कितना सिटी में हुआ है, कितना स्टेट में। जैसे दोस्तों यहाँ पे देखते हो उनतीस स्टेट में यहाँ पे चालू हो चुका है 5G, यहाँ पे लाइव हो चुका है। और कितना सिटी में होने वाली है यहाँ पे देखते हो 225 सिटी में 29 स्टेट में होने वाली है, हो चुकी है। अब दोस्तों आपको 5G activate करने के लिए इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। तो ऊपर में यहाँ पे देखते हो थ्री डॉट दिख रहा है, आपको इसी थ्री डॉट बटन पे क्लिक कर देना है, क्योंकि यहाँ पे मैं मोबाइल से करके बताने वाला हूँ तो आपको मोबाइल से करना है। थ्री डॉट बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है, देखते हो ट्रू 5G, यहाँ पे न्यू का ऑप्शन भी आया क्योंकि 5G tower यहाँ पे बिल्कुल नया है। इसी बटन पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। उसको स्क्रॉल डाउन थोड़ा सा करने के बाद is your device 5G ready button पे आपको क्लिक कर देना है। इस टाइप से क्लिक करोगे तो यहाँ पे उस नंबर को डालना है जो कि आपको 5G convert करना है, यानी कि एक्टिवेट करना है, उस जियो नंबर को डाल देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं जियो नंबर डाल लेता हूँ। अब दोस्तों नंबर डालने के बाद नीचे जनरेट ओटीपी लिखा हुआ है, आपको जनरेट ओटीपी बटन पे क्लिक कर देना है। जनरेट ओटीपी बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। जैसे यहाँ पर देख भी सकते हो ओटीपी आ चुका है। तो चलिए मैं फटाफट से इसको ओटीपी को डाल लेता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो ओटीपी डाल चुका है। उसके बाद वेरीफाई बटन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। वेरीफाई बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो congratulation your device is Jio true 5G ready, यानी कि दोस्तों आपका सिम एक्टिवेट हो चुका है 5G में। जैसे कि आप स्क्रीन पर भी देख सकते हो कि कॉन्ग्रेचुलेसन यहाँ पे बोल रहा है आपका रेडी हो चुका है, 5G में एक्टिवेट हो चुका है। अब दोस्तों अपने मोबाइल के कुछ सेटिंग करना पड़ेगा। उसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग को यहाँ पे ओपन कर लेना है। उसको दोस्तों यहाँ पे देखते हो आपका मोबाइल नेटवर्क यानी कि डाटा वगैरह दिखेगा आपका, तो मोबाइल नेटवर्क बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे उसको जो भी सिम को आप एक्टिवेट किया हो 5G, अगर सिम वन में है तो सिम वन को क्लिक करना है, सिम टू में है तो सिम टू को क्लिक करना है। तो जैसे मेरा सिम वन पे है तो सिम वन बटन पे क्लिक कर देता हूँ। सिम वन बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप, यहाँ पे लिखा है, आपको इसी बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका पहले से four G three G two G auto button पर सेलेक्ट रहेगा, तो आपको ऊपर वाले में सेलेक्ट कर देना है जो कि 5G लिखा हुआ है, जिसमें भी रहेगा उसमें 5G 4G 3G 2G auto लिखा हुआ रहेगा, इसमें आपको सेलेक्ट कर देना है। बस दोस्तों आपका काम खत्म हो चुका है। अब दोस्तों आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको इस टाइप से क्लोज कर देना है पूरी तरीके से। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है इसमें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके इलाका में 5G tower हुआ है कि नहीं, यहाँ पे चेक करने के लिए आपको यहाँ पे सिलेक्ट स्टेट बोल रहा है। अगर दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट स्टेट, आप जो भी स्टेट से हो, यहाँ पे जो भी स्टेट है उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना। तो चलिए मैं कोई एक स्टेट सेलेक्ट कर देता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पे चलिए मैं उत्तर प्रदेश यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ। उत्तर प्रदेश जैसे सेलेक्ट कर दिया तो यहाँ पे देखते हो आप दोस्तों इन ज़िले में हो, यानी कि ये इलाका में हो। जैसे यहाँ पे देखते हो ये ज़िला में हो तो आपका दोस्तों यहाँ पे नाम दिख रहा है। तो दोस्तों आपके इलाका में 5G tower लग चुका है और आपका ऑटोमेटिक आपके मोबाइल में 5G tower पकड़ना चालू हो जाएगा। अगर दोस्तों आपका इलाका नहीं दिखता है तो कुछ दिन वेट करें, आपके इलाका में जैसे ही टावर आ जाता है 5G तो ऑटोमेटिक आपका टावर पकड़ना चालू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे 5G automatic आपके मोबाइल में एक्टिवेट हो चुका है। तो दोस्तों इस टाइप से अपने सिम को 5G activate कर सकते हो Jio 5G में। जैसे ही दोस्तों आपके इलाका में टावर आएगा ऑटोमेटिक पकड़ना चालू हो जाएगा। अभी दोस्तों बहुत सारे इलाका में टावर नहीं लगाया है, जैसे ही टावर लगेगा तो आपके इलाका में पकड़ जाएगा। तो आप एक्टिवेट करके रखें, ऑटोमेटिक आपका 5G tower पकड़ जाएगा। इस वीडियो में यही चीज़ आपको जानकारी बताना था। जानकारी अच्छा लगा वीडियो का लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी पूछना चाहते हो कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर कमेंट करना।